यहाँ जी किस तरह मैं अपने कांच के जो बर्नियाँ हैं मेरी उनके कैपों को बचाने वाली हूँ टूटने से, किस तरह मैं आग को, cylinder ko जो है ज़बरदस्त ख़तरों से बचाने वाली हूँ और किस तरह मैं गोभी को काट कर आप खाने वाली हूँ। यहाँ जी मेरे पास गोभी है किलो, इस, इसको किस तरह धोना है जी, पहले गर्म पानी इतना कर लेना है कि आपकी उंगली जो बर्दाश्त कर सके। नमक डाल देना है इसके अंदर अच्छे से। नमक डालने से क्या होगा, जितने भी गोभी के अंदर जर्म से छोटे छोटे कीड़े वगैरह होंगे वो सब मर जाएंगे। जब भी आप लोगों ने गोभी पकानी लाजमी इस टिप की तरह पकानी है, पानी गर्म करके फिर उसके अंदर 10 मिनट के लिए भिगो कर रख दें। तो इससे क्या होगा कि आपके जितने भी कीड़े मकोड़े हैं सभी इनके छोटे छोटे होते हैं, वो हमें नज़र नहीं आते, तो इस तरह करने से आपके कीड़े मर जाएंगे। चलें जी चलते हैं अगली टिप की तरफ। ये मेरी टिप है जी, जैसे ये देखें जी मेरे कांच के जार हैं, ये कभी कोई टूट जाता है और कभी कोई टूट जाता है। इसका मैंने एक जुगाड़ लगाया है, तो ये जुगाड़ जो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी। अगर आप लोगों के पास भी ऐसी बर्नियाँ हैं नमक मिर्चों वाली तो आप ये टिप आप लोगों के लिए आपके बहुत काम आने वाली है। यहाँ जी देखें, जब भी हाथ से नीचे गिरता है तो टूट जाता है, लाजमी टूट जाता है। तो इसे टूटने से बचाने के लिए मैं जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त आइडिया आइडिया लेकर आई हूँ। आइडिया क्या है जी, बच्चों के जो बालों में हम लगाते हैं रबड़ वाली पोनी होती है ना, वो लेनी है, वो दूसरी नहीं, बड़ी वाली नहीं लेनी, वो अच्छी नहीं लगेगी, रिबन बैंड वगैरह वो नहीं, छोटी छोटी जो प्लास्टिक की ये मिलती हैं ये वाली रबड़ वाली लेनी है। इससे क्या होगा कि खैने से हम लगाएंगे, देखो कलरफुल कितनी अच्छी लग रही हैं लगी हुई। तो इनको जो है मैं दो दो करके सब के ऊपर लगा दूँ। इससे क्या होगा कि मेरे जो जार के जो जार के जो कैप हैं वो बिल्कुल महफूज हो जाएंगे और बार बार टूटने से बच जाएंगे और ये लगी हुई भी खूबसूरत और अच्छी लगेंगी। जब ये ख़राब हो जाएंगी तो फिर हम और ऊपर लगा देंगे। यहाँ देखें जी माशाल्लाह कितनी अच्छी लग रही हैं, मेरे कलरफुल लगी हुई ज़बरदस्त लग रही हैं, बिल्कुल भी और नहीं लग रही हैं। यहाँ जी आ गई हूँ मैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। ये भी बहुत ही ज़बरदस्त, जैसे कि cylinder की गैस है, जैसे इसको आवाज़ आ रही है, येलो है या इसको सुराख बंद हो जाए तो इनको खोलने के लिए क्या करना है जी, आप लोगों ने कोई एक्स्ट्रा कंघा लेना है ना। इस कंघे से जो है बहुत ही अच्छी हमारे चूल्हों की जो सफाई होती है। अक्सर होता है कि हमारा हाथ जिस जगह पर नहीं जाता है वहाँ जो है कंघा काम करता है। ये देखें जी मैंने भी पुराना कंघा ले लिया। इसे क्या करने वाली, जितने भी इसे ऊपर से फेर दूँगी, इससे जितनी भी चिकनाई वगैरह लगी होगी इससे निकल जाएगी। तो इसी तरह करने से जी हमारे जो है बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देगा। देखिए कितनी उतर रही है मेरे कंघे से, आपको नज़र आ रहे होंगे वाइट वाइट जो है लगी हुई। इसी वजह से जो है सुराख जो है बंद हो जाते हैं और गैस कम आती है। तो आगे पीछे भी ऐसे क्या होता है जी, हमारी गैस जो है ज़ाया होती रहती है। यहाँ देखें जी कंघा जो है नीचे भी मैं इसी तरह से करके अपना जो cylinder है सारा साफ़ कर।
कंघे से जो बहुत ही अच्छी सफ़ाई होती है, जो कंघा सफ़ाई करता है ना, वो बिल्कुल भी कोई कपड़ा या कुछ भी नहीं कर सकता। या तो आप कंघा ले लें, नहीं तो आप जैसे कि गोलियों के खाली रैपर जो होते हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे भी जो हमारा चूल्हा बहुत ही अच्छे से साफ़ होगा। यहाँ जी ये देखें, मैं अब कपड़े से अच्छे से साफ़ कर दूँगी इसको। जितनी भी मैल चाहे पानी बिल्कुल भी नहीं लगाना, खुश्क से ही साफ़ करना। जितना हम इसको बचाएंगे उतना ही हम इसकी लंबी ज़िंदगी पा सकते हैं अपने सिलेंडरों की। ये cylinder नया हो या पुराना हो। यहाँ जी एक और टिप है मेरे पास, जैसे कि हम ऐसे उठाते हैं तो आप क्या करें, पुरानी socks जो है अपने किचन में रख लें धो के अच्छे से, ताकि इसे हमें उठाते वक्त जो है हमारे हाथ बिल्कुल भी नहीं जलेंगे। एक और टिप है इसी cylinder के ही हिसाब से है, वो भी cylinder की किस तरह से अगर आप लोग कंघा नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप लोग क्या करें जी, इसके कोई भी पिन ले लें, सेफ्टी पिन ले लें या फिर आप बालों वाली हिजाब पिन ले लें। ये जितने भी सुराख हैं इनकी सब सुराखों के अंदर जो वो पिन आप लोगों ने अच्छे से जो है हर सुराख के अंदर लगा देनी है, ताकि जितनी भी इसके अंदर चिकनाई वगैरह डस्ट है वो सब निकल जाएगी। फिर इस तरह करने से क्या होगा, आप लोगों ने बाद में जो चूल्हा जो है फुल कर देना है, उसके जो उसके हवा से ही जितनी भी फिर अंदर जो होगी ना डस्ट वगैरह वो सब निकल जाएगी। तो इससे क्या होगा, आपका चूल्हा जो है साफ़ हो जाएगा। कैसी लगी वीडियो मेरी, अच्छी लगी हो like share subscribe ज़रूर करें। ये देखें जी मेरे जो है माशाल्लाह से सारे बिल्कुल सुराख ठीक हो चुके हैं। अल्लाह हाफिज़।